दोस्तों oneplus की तरफ से एक नया स्मार्टफोन और लॉन्च हो सकता है जो oneplus Nord LE के नाम से आने वाला है। इसके बारे में अब रूमर आना स्टार्ट हो गए हैं, इसकी फोटो एक निकल कर आई है, इसके स्पेसिफिकेशन की बहुत सारी डिटेल निकल कर आ चुकी है। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि OnePlus Nord LE जो फोन होगा इसमें कौन से फीचर्स देखने को मिल सकते हैं, किस प्राइस में आ सकता है, कब तक ये फोन लॉन्च हो सकता है, इसके साथ ही साथ LE का फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि OnePlus Nord LE है, इसका दोस्तों जो नाम होगा वो है लिटरली ओनली वन एडिशन के नाम से ये आने वाला है, तो LE इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाएगा। अभी तक दोस्तों जो डिटेल्स निकल कर आई हैं ये जो है रूमर्ड स्पेसिफिकेशन है, ऑफिशियली कुछ भी कंफर्म नहीं है, तो इसको आप रूमर्ड ही लीजिएगा, लेकिन हो सकता है कि OnePlus Nord LE इन्हीं स्पेक्स के साथ में लॉन्च हो जाए। शुरुआत करते हैं दोस्तों OnePlus Nord LE के डिस्प्ले साइज को लेके। तो अभी तक ऐसा पता चला है कि इसमें आपको 6.44 इंच की एमोलेड डिस्प्ले वगैरह देखने को मिलेगी, पंच होल कटआउट आपको देखने को मिल सकता है टॉप लेफ्ट कॉर्नर में, फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन होगा one zero eight zero into two four double zero pixels का, 90 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट हो सकता है और इसमें आपको हो सकता है कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाए और दोस्तों आपको ड्यूल सेल्फी कैमरा इसमें देखने को मिलेगा, ऐसा पता चल रहा है। वहीं पर इसका जो प्रोसेसर होगा उसके बारे में भी थोड़ा सा अपडेट आया है। OnePlus Nord LE में बताया जा रहा है Qualcomm Snapdragon 765G chipset वाला प्रोसेसर होगा, जो एक 5G processor है, ठीक ठाक है, ये बहुत पावरफुल भी नहीं है लेकिन ठीक ठाक आपको देखने को मिलेगा। और यहीं पर अगर रैम वगैरह की बात करें तो अभी तक रैम का वेरिएंट दोस्तों क्लियर नहीं हुआ है, पर जहां तक है इसमें सिक्स जी बी और एट जी बी रैम का आपको वेरिएंट देखने को मिल सकता है। Two fifty six G B, one twenty eight G B या फिर सिक्सटी फोर जी बी की आपको अलग अलग ऐसे में स्टोरेज भी देखने को मिल सकती है। वहीं पर इसका कैमरा जो पता चला है उसमें आपको पता चलेगा कि OnePlus Nord LE में रियर साइड में क्वाड कैमरे का सेटअप होने वाला है, जिसमें प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का बताया जा रहा है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 5 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर इसमें देखने को मिलेगा। फ्रंट का कैमरा अभी तक दोस्तों क्लियर नहीं हुआ है क्योंकि डुअल कैमरा बताया गया, कितने मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है उसके बारे में अभी तक कोई डिटेल नहीं आई है फ्रंट कैमरे से रिलेटेड। वहीं पर जो बैटरी बताई जा रही है OnePlus Nord LE में वो बताई जा रही है 4115 एम एच की बैटरी होने वाली है। इसके साथ में 30 वाट का एक फास्ट चार्जर भी मिलेगा जो ठीक ठाक है मेरे हिसाब से, 30 वाट इसके साथ में दे रहे हैं। और वहीं पर कनेक्टिविटी के फीचर्स की अगर बात हो तो OnePlus Nord LE में आपको वाईफाई मिलेगा, ड्यूल सिम 5G का सपोर्ट मिल रहा है, ब्लूटूथ 5.1 है, GPS, USB type C port charging और डेटा ट्रांसफर के लिए, और शायद से 3.5 mm का हेडफोन जैक भी OnePlus Nord LE में देखने को मिलने वाला है। तो फिलहाल दोस्तों अभी ये कुछ डिटेल्स निकल कर आई हैं OnePlus Nord LE से रिलेटेड। और अगर बात करें इसकी लॉन्च वगैरह की, प्राइस वगैरह की, तो अभी तक दोस्तों इसकी लॉन्च डेट वगैरह कहीं पर कुछ कंफर्म नहीं हुई है और हो सकता है दोस्तों ये फ़ोन आपको अप्रैल या फिर मई तक देखने को मिल सकता है। कुछ भी अभी तक इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है इसकी लॉन्च से रिलेटेड। और जो प्राइस वगैरह होगी, इसके जो फीचर्स लगे हैं इसको देख के तो ऐसा लग रहा है कि 25,000 के आसपास OnePlus Nord LE की प्राइस हो सकती है।
तो फिलहाल दोस्तों अभी जो डिटेल्स निकल कर रही हैं सारी रूमर्ड हैं, अभी तक ऑफिशियली कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है। अगर फ्यूचर में इस फोन के बारे में ऑफिशियली कुछ अपडेट आता है या फिर कुछ स्ट्रॉन्ग जो है इसके रूमर्ड निकल कर आते हैं तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ OnePlus Nord LE के बारे में। वैसे दोस्तों अभी आप लोगों को क्या लगा इसके जो मैंने आपको फीचर्स बताए उसके हिसाब से इसकी प्राइस सही है या फिर आपको ओवर प्राइस लग रहा है, कैसा है आपका जो भी ओपिनियन है जरूर से आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दो कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।